नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel PCMB digital Gurukul classes पर। बच्चों आज हम सॉल्यूशन करेंगे NTSE stage 1 में जो पेपर हुआ था हमारा छत्तीसगढ़ स्टेट के लिए, उसको हम सेक्शन वाइज आज पूरा सॉल्व करने का प्रयास करेंगे। तो देखिए अभी हम आज क्या करने वाले हैं, सॉल्यूशन करने वाले हैं NTSE stage 1, NTSE stage 1 CHHATTISGARH जो हमारा पेपर हुआ था, आज हम उसको सॉल्व करेंगे। छत्तीसगढ़ BIOLOGY या BIOLOGY SECTION SOLUTION। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास यहाँ है बेटा, secondary consumer in the following. और हम सारे क्वेश्चन पूरा देखिएगा आप आखिरी तक, और पसंद आए तो चैनल को जरूर subscribe कीजिएगा, हमें सपोर्ट जरूर कीजिएगा दोस्तों। सेकेंडरी कंज्यूमर कौन है? तो यहाँ पर प्रोड्यूसर तो है क्रॉप, प्राइमरी कंज्यूमर है रैट, सेकेंडरी कंज्यूमर है कैट जो रैट को खाएगी, और टर्शरी है टाइगर। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, कैट, नंबर 2। अगला क्वेश्चन है, अगर मसल्स में ऑक्सीजन की कमी होगी तो what lead to it formation? We all know the answer, lactic acid, number 1। B and T cells क्या होते हैं? तो बी एंड टी लिम्फोसाइट्स होते हैं बेटा, जो कि कौन कौन सी इम्यूनिटी करते हैं? Humoral and cell mediated immunity, and cell mediated immunity. Number 2, blood cells और प्लास्टोसाइट्स और ब्लास्टोसाइट्स, इनका कोई लेना देना नहीं है। एस्ट्रोनॉट्स एक दूसरे से क्यों बात नहीं कर सकते? कॉमन सेंस है, क्योंकि वहाँ पे कैरियर नहीं है, आवाज़ को एयर नहीं है, एटमॉस्फेयर नहीं है कंडक्ट कराने के लिए। नंबर 4, ट्यूबरक्लोसिस क्या है? तो ट्यूबरक्लोसिस एक लॉन्ग टर्म डिजीज है, सही बात, नॉन कंटेजियस, फैलती नहीं है, नहीं जी फैलती है तो गलत बात लिखी है, एक्यूट डिजीज नहीं है और अर्जेंट डिजीज भी नहीं है। तो यहाँ पर आंसर होगा फर्स्ट, ये तो यहाँ पर लिखा ही हुआ है। दूसरी भाषा में समझाने के लिए मैं हमेशा 1 2 3 4 लिखना पसंद करता हूँ। In which category will keep electronic waste? तो भाई हम सब जानते हैं प्लास्टिक के ऊपर इतनी मुहिम चल रही है, सिंगल यूज प्लास्टिक को यूज़ ना करें क्योंकि वो नॉन बायोडिग्रेडेबल है, वो डिकम्पोज नहीं होता मैटर में, नेचर में अपने आप। हाइब्रिडाइजेशन मेथड क्यों चाहिए? Prevention of plant from pest, more production of eggs, development of new irrigation method, development of species of desired character. कर तो हम सभी सकते हैं, बट आजकल हम ये वाला तरीका अपना रहे हैं जिससे हम अपनी पसंद की चॉइसेस जो है वो प्रोड्यूस कर सकें, इसको हम बोलते हैं इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन।
म्यूल और हिनी वाला एग्जाम्पल हमने पढ़ा है hybridization. Next question is main objective family planning, keep control and fertility rate right, proper gap right, healthy mother right and child. तो यहाँ पर ऑप्शन होगा 4। ठीक है। वर्ल्ड ओजोन डे बेटा ये नीट में भी क्वेश्चन आया था, आंसर होगा 16 सितंबर, ध्यान रखिएगा ये नीट में भी क्वेश्चन आ चुका है। यहाँ पर आंसर आ जाएगा 2। कौन सा ऑर्गेनिज्म है जो प्लांट और एनिमल दोनों जैसा दिखता है, उसको यूग्लेना कहते हैं, इसलिए इसका नाम इस तरीके से भी जाना जाता है, connecting link between plant and animal kingdom. क्यों? क्योंकि ये कभी ऑटोट्रॉफिक हो जाता है और कभी-कभी हेटेरोट्रॉफिक भी हो जाता है। एवोल्यूशन में आप ये ज़रूर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर आंसर है 1। Next question, unmatched pairs, trypsin pancreas बिल्कुल ठीक बात है, अमाइलेज सलाइवा कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करता है, बाइल लिवर ठीक बात है, पेप्सिन इसोफेगस नहीं होगा, यहाँ पर स्टमक होना चाहिए था, इसलिए इसका आंसर क्या है इनकरेक्ट में 4। Wings of house fly and wings of sparrow, तो भाई ये तो मैमल में है, बर्ड्स में है, सॉरी मैमल कह रहा हूँ, ये तो बर्ड्स में है चिड़िया, और हाउस फ्लाई तो आर्थ्रोपोड है, तो दोनों बहुत एक दूसरे से दूर हैं, यानी कि इनके जो विंग्स होंगे वो सुपरफिशियली ही एक जैसे हो सकते हैं, उनमें क्या होगी सुपरफिशियल रिजेम्बलेंस, फंडामेंटली डिफरेंट होंगे, फंडामेंटली डिफरेंट। और जब कभी भी ऐसा होता है तो उसको हम फंक्शनल सेम जब चीज़ होती है और ऐसी चीज़ दिखती है तो हम कहते हैं एनालोगस। तो ये आंसर होगा 1। Identify the unmatched pairs. Plantae autotrophic होते हैं, खुद खाना बनाते हैं, फंगई सेप्रोफोटिक, डेड और डिकेड पे, एनिमिलिया हेटेरो सही है, तो एक ही ऑप्शन बच गया कस्कटा autotrophic. Last question, brain is responsible for thinking, regulation, balancing, तीनों ही चीजें करता है, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा D, all of the above. तो बच्चों इसी के साथ ये झारखंड का NTSE stage 1 जो था वो हमने पेपर सॉल्व कर लिया। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तथा हमें सपोर्ट करते रहें। Thank you so much for watching the video.